दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक रुपए से भी सस्ते बहुत ही बेहतरीन pennystock लेकर आए हैं, जिसका प्राइस अगर देखा जाए उसके इंट्रिंसिक वैल्यू के हिसाब से तो वो अभी बहुत ही कम प्राइस में मिल रहा है। और दोस्तों आने वाले समय में आपको उसमें अच्छा खासा तेजी देखने को मिल सकता है। दोस्तों जिन भी हम इस आपको स्टॉक के बारे में बताएंगे उसमें कुछ चीज़ें जरूर होनी चाहिए, जैसे कि पहले नंबर पर कंपनी जो है ऑलमोस्ट Debt free होना चाहिए, मतलब कि कंपनी के पास कोई कर्ज नहीं होना चाहिए। और दूसरे नंबर की बात करें तो कंपनी का फंडामेंटल जो है वो बहुत ही स्ट्रांग होना चाहिए। और दोस्तों फ्यूचर में वो stock multibagger penny stock बन जाए, मतलब उसका प्राइस अभी एक रुपये से भी सस्ते है लेकिन फ्यूचर में उसका प्राइस बहुत ही अच्छा, वो multibagger stock बन जाए, तो उन स्टॉक के बारे में बताएंगे। और दोस्तों जिन भी स्टॉक के बारे में बताएंगे उसका जो प्रमोटर होल्डिंग है वो बहुत ही अच्छा खासा होना चाहिए। बहुत सारे लोग गलती क्या करते हैं, उस pennystock में पैसा लगाते हैं जिसका प्रमोटर होल्डिंग जो है हर साल मतलब डिक्रीज होते जा रहा है, मतलब कि हर साल वो कम करते जा रहे हैं। जो प्रमोटर है उनको भरोसा ही नहीं है कि वो स्टॉक अच्छा खासा बढ़ेगा, तो उन pennystock में आप पैसा लगाकर क्या कीजिएगा। तो इसीलिए हम आपको जिन भी स्टॉक के बारे में बताएंगे उसका प्रमोटर होल्डिंग हर साल इंक्रीज होना चाहिए। अगर प्रमोटर अपना होल्डिंग बढ़ा रहे हैं तो इसका मतलब है कंपनी में कुछ ना कुछ अच्छा बात जरूर होगा, इसीलिए प्रमोटर जो है अपना होल्डिंग बढ़ा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले नंबर पर जो स्टॉक है दोस्तों इसका नाम है राज रोयन इंडस्ट्रीज लिमिटेड। अगर दोस्तों बात करें इसकी प्राइस की तो अभी इसका करंट में प्राइस आप देख सकते हैं पच्चीस पैसे के आसपास है। और दोस्तों ये स्टॉक करीबन एक साल में आप देख सकते हैं डेढ़ सौ परसेंट का रिटर्न दिया है, मतलब कि एक डेढ़ सौ परसेंट का रिटर्न दिया है, जो कि दोस्तों बहुत ही ज़्यादा होता है। और आज से दोस्तों एक साल पहले जो है इसका प्राइस हुआ करता था करीबन दस पैसे के आसपास, और इसका जो हाईएस्ट प्राइस गया था दस रुपये से बढ़कर पचास पैसे के आसपास हो गया था, मतलब कि आप सोच सकते हैं पाँच गुना पैसा हो चुका था। और दोस्तों अगर अभी आपको दिखा दें छः महीने में तो आप देख सकते हैं पच्चीस परसेंट का तेज़ी है, जो कि उतना खास नहीं है। और दोस्तों ये स्टॉक अगर देखा जाए फंडामेंटल तो फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, आप इसको एक बार देख सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन pennystock है। दूसरे नंबर पे जो स्टॉक है दोस्तों इसका नाम है महान इंडस्ट्रीज लिमिटेड। अगर दोस्तों बात करें इसके प्राइस की तो इसका भी प्राइस आप देख सकते हैं पच्चीस पैसे के आसपास अभी करंट में इसका प्राइस है। और दोस्तों आपको दिखा दे ये स्टॉक मैक्सिमम चार्ट में अगर दिखा दें दो हज़ार, मतलब जब ये कंपनी स्टार्ट हुई थी दोस्तों तो इसका प्राइस ग्यारह रुपये के आसपास हुआ करता था। और ये स्टॉक मतलब ग्यारह रुपये से घटकर फिर तीन रुपये चार रुपये के आसपास हुआ करता था। और फिर वहाँ से जो तेज़ी आया इसमें आप देख सकते हैं सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक चले गया था। आप यहाँ पर देख सकते हैं सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक चले गया था। और दोस्तों अभी जो इसका करंट में प्राइस आप देख सकते हैं सौ रुपये से गिरकर पच्चीस रुपये पच्चीस पैसे के आसपास हो चुका है। अब आप सोचिए इससे सस्ता आपको क्या मिलेगा, सौ रुपये का स्टॉक अभी आपको पच्चीस पैसे में मिल रहा है। दोस्तों हम आपको एक चीज़ बता देते हैं, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, उसके पास अगर दस हज़ार रुपये होता है तो उस हज़ार रुपये को एक ही स्टॉक में पैसा लगा देते हैं और फिर वो अगर लॉस में जाता है तो वो बोलते हैं मेरा पैसा बर्बाद हो गया। तो आपको करना क्या है, मान के चलिए अगर आपके पास हज़ार रुपये है, ठीक है, अगर एग्जांपल में हज़ार रुपये तो इसको दस कंपनी में आप लगाइए।
तो इससे क्या होगा, अगर पाँच आपका सही भी हुआ, पाँच अगर गलत भी हो गया तो आपका घर से कुछ नहीं जाने वाला है। पाँच अगर सही हो गया तो पाँच गलत भी हो गया तो आपको मतलब कुछ नहीं जाएगा, आप तब पर भी प्रॉफिट में रहिएगा। तो इस तरीके से pennystock में खास करके काम कीजिए कि अपने पैसे को डाइवर्सिफाई करके कीजिए। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम आपको दसों स्टॉक के बारे में बताएंगे, तो दसों को एकदम ध्यान से देखिएगा। तो ये तो हमारा था दूसरे नंबर का स्टॉक, जो कि दोस्तों बहुत ही बेहतरीन है, पच्चीस पैसे का स्टॉक है, आप इसको भी देख सकते हैं, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है। और तीसरे नंबर की बात करें तो दोस्तों तीसरे नंबर पर जो है M F L India limited. अगर बात करें इसके प्राइस की तो अभी इसका प्राइस आप देख सकते हैं बत्तीस पैसे के आसपास है। आप सोच सकते हैं बत्तीस पैसे के आसपास इसका प्राइस है। और दोस्तों आप देख सकते हैं ये एक साल में बहुत ही कम रिटर्न दिया है, सेवेंटी थ्री परसेंट का रिटर्न दिया है, जो कि उतना खास नहीं है। और दोस्तों आपको दिखा देते हैं इसका मैक्सिमम चार्ट, तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। इसका मैक्सिमम चार्ट देखें तो दोस्तों इसका प्राइस हुआ करता था करीबन दो रुपये के आसपास हुआ करता था, और अभी जो इसका प्राइस है वो करीबन बत्तीस पैसे के आसपास है, मतलब इतना गिर चुका है और इतना सस्ते में अभी मिल रहा है। अब इससे सस्ता आपको क्या मिलेगा, इसका क्या दस पैसा प्राइस होगा, इतना भी नहीं होगा। अब इसीलिए हम बोल रहे हैं ये स्टॉक बहुत ही बेहतरीन है। आप हम आपको बोले तो एक स्टॉक में कभी पैसा मत लगाइएगा, सबको डाइवर्सिफाई करके रखिए कि उसको अगर आपके पास जितना पैसा है उसको दस पार्ट में डिवाइड कीजिए, उसके बाद दस स्टॉक में पैसा लगाइए अपने रिस्क के हिसाब से, अपने हिसाब से देख सकते हैं। अगला जो स्टॉक है दोस्तों इसका नाम है पेनिफिशियल इंडस्ट्रीज लिमिटेड। अगर बात करें इसकी प्राइस की तो अभी इसका करंट में प्राइस देख सकते हैं सैंतीस पैसे के आसपास है। और दोस्तों बात करें ये स्टॉक एक साल में आप देख सकते हैं नब्बे परसेंट के आसपास का रिटर्न दिया है, जो कि उतना खास नहीं है। और छः महीने में आपको दिखा दे तो सोलह परसेंट का आप इसमें तेजी देख सकते हैं। अगर दोस्तों आपको इसका मैक्सिमम चार्ट दिखा तो मैक्सिमम चार्ट देख सकते हैं। इस स्टॉक का प्राइस हुआ करता था तकरीबन चार से पाँच रुपये के आसपास, और इसका हाईएस्ट जो प्राइस गया था वो अगर देखा जाए तो पैंतीस रुपये के आसपास का हाईएस्ट प्राइस गया था। लेकिन अभी इसमें क्या है, ये बहुत ही कम प्राइस में मिल रहा है, करीबन सैंतीस पैसे में मिल रहा है। जो स्टॉक का प्राइस कुछ ही साल पहले चालीस रुपये के आसपास हुआ करता था और वो अभी सैंतीस पैसे में मिल रहा है, चालीस पैसे में मिल रहा है मान के चलिए, तो इतना सस्ता आपको मिल रहा है। तो इस स्टॉक को भी देख सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन pennystock है। अगला जो स्टॉक है दोस्तों इसका नाम है रामाचंद्र फाइनेंस लिमिटेड। अगर बात करें इसके प्राइस की तो आप इसका प्राइस देख सकते हैं चालीस पैसे के आसपास अभी इसका करंट में प्राइस है। और दोस्तों आपको यहाँ पर दिखा दें एक साल में, तो आप एक साल में इसमें देख सकते हैं तेरह परसेंट का गिरावट, सॉरी एक साल में अगर आपको दिखाएं तो एक साल में आप देख सकते हैं सौ परसेंट का तेज़ी आप देख सकते हैं। मतलब एक साल पहले इसका प्राइस हुआ करता था उन्नीस पैसे के आसपास और अभी इसका प्राइस जो हाईएस्ट गया था वो गया था करीबन तिरसठ पैसे के आसपास, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छा है। और अगर आपको इसका मैक्सिमम चार्ट दिखा दे तो मैक्सिमम चार्ट देखिए, इस स्टॉक का स्टार्टिंग में जब इसका प्राइस हुआ करता था अठारह रुपये के आसपास इसका स्टार्टिंग में प्राइस हुआ करता था, और अठारह रुपये से बढ़कर ये चले गया था करीबन चालीस रुपये के आसपास। अभी दोस्तों यही स्टॉक जिसका प्राइस चालीस रुपये हुआ करता था वो अभी आपको चालीस पैसे में मिल रहा है। अब सोचिए इससे सस्ता आपको क्या मिलेगा। जो स्टॉक का प्राइस उतना अच्छा खासा हुआ करता था वो अभी सिर्फ और सिर्फ आपको चालीस पैसे में मिल रहा है, मतलब कि चालीस रुपये का स्टॉक।
आपको चालीस पैसे में मिल रहा है। तो ये भी स्टॉक बहुत ही बेहतरीन है, आप इसको एक बार देख सकते हैं, इसका नाम आप देख लीजिए। अगला जो स्टॉक है दोस्तों इसका नाम है यामिनी investment कंपनी लिमिटेड। अगर दोस्तों बात करें इसकी प्राइस की तो अभी इसका करंट में प्राइस पैंतालीस पैसे के आसपास चल रहा है। और दोस्तों बात करिए ये स्टॉक एक साल में आप देख सकते हैं एक सौ पच्चीस परसेंट का रिटर्न दिया है। और दोस्तों बात करें आज से एक साल पहले इसका प्राइस हुआ करता था करीबन बीस पैसे के आसपास, और दोस्तों एक साल के अंदर इसका प्राइस बीस पैसे से बढ़कर दो रुपये के आसपास चले गया था। मतलब कि आप सोच सकते हैं लोगों का पैसा एक साल में दस गुना के आसपास ये स्टॉक कर दिया था। अब सोचिए बीस पैसे का स्टॉक दो रुपये चले गया था, वो भी इतना कम समय में। लेकिन दोस्तों इसमें एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी बन रही है, वो क्या बन रही है चलिए वो हम आपको बताते हैं। देखिए दोस्तों stockmarket काम कैसे करता है आपको पता ही होगा, या तो उसमें एक अप ट्रेंड होता है, फिर वो थोड़ा सा करेक्शन करता है, फिर वो अप ट्रेंड में भागता है। इसी तरीके से stockmarket काम करता है। तो इस स्टॉक में देखिए दोस्तों आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ये स्टॉक आपको यहाँ पर अच्छा खासा तेजी देखने को मिला होगा, लेकिन अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें करेक्शन आया है और करेक्शन के बाद ये बहुत ही भयंकर तेजी इसमें आपको देखने को मिल सकता है। इसका मतलब है अभी दोस्तों यहाँ पर आपको मौका है, अगर आप खरीदने के बारे में सोच रहे हैं तो अभी आप इस स्टॉक को खरीद सकते हैं। अगर दोस्तों आपको मैक्सिमम चार्ट में दिखा दे तो मैक्सिमम चार्ट में आप देख सकते हैं इसका प्राइस दस रुपये के आसपास हुआ करता था स्टार्टिंग में, और दोस्तों इसका हाईएस्ट जो प्राइस गया था वो गया था करीबन साठ पैंसठ रुपये के आसपास का हाईएस्ट प्राइस गया था। और साठ पैंसठ रुपये से गिरकर अभी जो ये स्टॉक मिल रहा है वो मिल रहा है सिर्फ और सिर्फ पैंतालीस पैसे में। अब बताइए साठ रुपये का स्टॉक आपको पैंतालीस पैसे में मिल रहा है, अब इससे सस्ता आपको क्या चाहिए। ये भी स्टॉक बहुत ही बेहतरीन है, आप इसको एक बार देख सकते हैं। अगला जो स्टॉक है दोस्तों इसका नाम है महाराष्ट्र कॉर्पोरेशन लिमिटेड। अगर दोस्तों बात करें इसकी प्राइस की तो अभी इसका करंट में आप प्राइस देख सकते हैं बावन पैसे के आसपास चल रहा है। और दोस्तों ये स्टॉक एक साल में आप देख सकते हैं एक सौ छब्बीस परसेंट का रिटर्न दे दिया है। मतलब कि अगर देखा जाए तो दोस्तों छः महीने में, तो छः महीने में आप देख सकते हैं बहुत ही कम छः परसेंट का आपको तेज़ी देखने को मिल रहा होगा। और एक महीने की बात करें तो उतना कुछ खास नहीं है। तो इसमें क्या खास बात है चलिए वो हम आपको बताते हैं। अगर दोस्तों इस स्टॉक का मैक्सिमम चार्ट देखा जाए तो जि-, जिस समय ये स्टॉक स्टार्ट हुआ था उस समय इसका प्राइस दो हज़ार तीन में इसका प्राइस हुआ करता था छब्बीस पैसे के आसपास। ये स्टॉक छब्बीस पैसे से बढ़कर चले गया था करीबन दस बारह रुपये के आसपास इसका प्राइस चले गया था, वो भी बहुत ही कम समय में। लेकिन दोस्तों अभी इसका आप देख सकते हैं प्राइस बहुत ही कम है और ये भी स्टॉक बहुत ही बेहतरीन है दोस्तों, आप इसको एक बार देख सकते हैं। आने वाले समय में आपको इसमें भी बहुत ही अच्छा खासा तेजी देखने को मिल सकता है। अगला जो स्टॉक है दोस्तों इसका नाम है शार्प investment investment लिमिटेड। अगर बात करें इसकी प्राइस की तो इसका भी प्राइस आप देख सकते हैं अंठावन पैसे के आसपास है। और दोस्तों बात करें ये स्टॉक एक साल में तो आप एक साल में देख सकते हैं एक सौ नब्बे परसेंट का रिटर्न दे चुका है। अगर आप एक साल पहले इसको खरीदे होते तो आपका पैसा कई गुना ये स्टॉक कर दिया होता। और इसमें दोस्तों ये बहुत ही बेहतरीन स्टॉक है। अभी तक जो हम आपको स्टॉक बताएं सबसे अच्छा क्वालिटी का स्टॉक जो है ये मुझे यही लगा है। तो चलिए इसको बात कर रहे थे छः महीने में, तो छः महीने में आप देख सक-, देख सकते हैं छप्पन परसेंट का तेजी आप देख सकते हैं। एक महीने के में बात करें तो तेरह परसेंट का आप यहाँ पर गिरावट देख सकते हैं। तो ये सब छोड़िए, आप आपको इसको मैक्सिमम चार्ट में दिखाते हैं। दोस्तों इस स्टॉक, ये स्टॉक जब आप मैक्सिमम चार्ट अगर देखें तो दो हज़ार चौदह में इसका प्राइस चौंतीस रुपये के आसपास हुआ करता था। और दोस्तों चौंतीस रुपये से गिर गिर के गिर गिर के गिर गिर के ये अंठावन पैसे के आसपास हो चुका है। अब आप बताइए इससे ज़्यादा ये कितना गिरेगा।
अंठावन पैसे से कितना गिरेगा, जीरो तो होगा नहीं। अब यहाँ से दोस्तों आपको अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिल सकता है। क्यों मिल सकता है? क्योंकि इसका फंडामेंटल जो है, ये कंपनी अब अपना प्रॉफिट ग्रोथ कर रही है, सब कुछ इसका अच्छा है, तो आप इस स्टॉक को भी देख सकते हैं। अगला जो स्टॉक है दोस्तों इसका नाम है जे आई के इंडस्ट्रीज लिमिटेड। अगर बात करें इसके प्राइस की तो अभी इसका करंट में प्राइस आप देख सकते हैं साठ पैसे के आसपास है, लेकिन आप एक, एक साल में देख सकते हैं पच्चीस परसेंट का गिरावट है। तो इसमें गिरावट है ये देखकर आप घबराइएगा नहीं, क्योंकि इसमें एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी बन रहा है, वो हम आपको बताएंगे। छः महीने में देखा जाए तो बीस परसेंट का आप तेज़ी देख सकते हैं। एक महीने की बात करें तो एक महीने में भी आप देख सकते हैं बीस परसेंट का तेज़ी। तो इसका अगर मैक्सिमम आपको चार्ट दिखा तो आप मैक्सिमम चार्ट देख सकते हैं। इसका भी प्राइस करीबन हुआ करता था स्टार्टिंग में चौबीस पैसे के आसपास हुआ, चौबीस रुपये के आसपास हुआ करता था, और चौबीस रुपये से बढ़कर यही चालीस रुपये के आसपास इसका हाईएस्ट प्राइस गया था। और अभी ये चौबीस चालीस रुपये का स्टॉक आप देख सकते हैं कितना रुपये में मिल रहा है, मात्र साठ पैसे में। अब अब आप ही बताइए इससे सस्ता आपको क्या चाहिए। अगर ये स्टॉक वापस फिर चालीस रुपये चले जाएगा तो आपको बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है। तो ये भी स्टॉक बहुत ही बेहतरीन है, इसका नाम देख लीजिए जे आई के इंडस्ट्रीज लिमिटेड। अगला स्टॉक के बारे में बात करें तो इसका नाम है hit kit global solution limited. अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसका प्राइस भी आप देख सकते हैं साठ पैसे के आसपास है। और ये स्टॉक आप अगर आपको दिखाएं एक साल का चार्ट तो एक साल का चार्ट आप देख सकते हैं एक सौ अठारह परसेंट का आपको रिटर्न दिया है एक साल के अंदर। और अभी जो एक साल से पहले इसका जो प्राइस हुआ करता था वो हुआ करता था करीबन सत्ताईस पैसे के आसपास, और इसका जो हाईएस्ट प्राइस गया था वो गया था करीबन तिहत्तर पैसे के आसपास, मतलब कि एक रुपये भी नहीं टच किया था। तो इसमें क्या अपॉर्चुनिटी अच्छा बन रहा है वो हम आपको बताते हैं। छः महीने में देखा जाए तो बीस परसेंट का आप तेज़ी देख सकते हैं। और अगर आपको मैक्सिमम चार्ट दिखा, इसका मैक्सिमम चार्ट देखिए, इसका स्टार्टिंग में जो प्राइस हुआ करता था करीबन पंद्रह रुपये के आसपास हुआ करता था, और अभी ये बहुत ही कम प्राइस में मिल रहा है, साठ पैसे के आसपास ये मिल रहा है। और दोस्तों अगर वापस ये स्टॉक करीबन पंद्रह रुपये भी चले जाता है तो बहुत ही अच्छा आपको तेज़ी इसमें देखने को मिल जाएगा। हम यही बोलेंगे आपको इसको डाइवर्सिफाई करके चलिए, ये नहीं कि पूरा पैसा आप एक ही स्टॉक में लगाइए, ऐसा गलती बिल्कुल मत कीजिएगा, नहीं तो आप बहुत बड़ा पछताइएगा। तो ये भी स्टॉक आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन स्टॉक है। अगला जो स्टॉक है दोस्तों इसका नाम है अलका इंडिया लिमिटेड। अगर बात करें इसकी प्राइस की तो इसका भी प्राइस आप देख सकते हैं साठ पैसे के आसपास है। और दोस्तों ये स्टॉक एक साल में आप देख सकते हैं दो सौ दस परसेंट का रिटर्न दिया है, जो कि, जो कि दोस्तों बहुत ही ज़्यादा होता है। एक साल में आप देख सकते हैं, एक साल पहले इसका प्राइस हुआ करता था करीबन उन्नीस पैसे के आसपास, और दोस्तों इसका जो हाईएस्ट प्राइस गया था आप स्क्रीन पर देख सकते हैं अस्सी पैसे के आसपास। मतलब जो स्टॉक का प्राइस बीस पैसे के आसपास हुआ करता था वो अस्सी पैसे के आसपास इसका प्राइस हो चुका है। और दोस्तों मार्केट कैप आप देख सकते हैं तीस करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। और दोस्तों इसमें एक, एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी बन रहा है। अगर आप इसको अभी खरीदने के बारे में सोच रहे हैं तो आप यहाँ पर देखिए एक महीने में आप देख सकते हैं तेरह परसेंट का तेज़ी देखने को मिलेगा। पाँच दिन में देखा जाए तो ग्यारह परसेंट का आपको तेज़ी देखने को मिलेगा। एक दिन की बात करें तो तीन परसेंट का तेज़ी देखने को मिलेगा। मतलब कि ओवरऑल ये स्टॉक पूरा अप ट्रेंड में है। तो अगर आप इसको खरीदने के बारे में सोच सक, सोच रहे हैं तो ये भी आप खरीद सकते हैं। फंडामेंटल बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, आप इसको भी देख सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन pennystock है। अगला जो स्टॉक है दोस्तों इसका नाम है टी स्पिरिचुअल वर्ल्ड लिमिटेड। अगर बात करें इसकी प्राइस की तो अभी इसका करंट में प्राइस आप देख सकते हैं साठ पैसे के आस, सॉरी पचपन पैसे के आसपास है। और यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं एक सौ तैंतालीस परसेंट का रिटर्न एक साल के अंदर दिया है। और छः महीने की बात करें तो छः महीने में आप देख सकते हैं अस्सी परसेंट का प्रॉफिट आपको दिया है। और एक महीने की बात करें तो एक महीने में आप देख सकते हैं पैंतीस परसेंट का आपको गिरावट देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं पैंतीस परसेंट का आपको यहाँ पर गिरावट देखने को मिलेगा, जो कि घबराने की कोई बात नहीं है।
पाँच दिन में देख सकते हैं सोलह परसेंट का गिरावट, एक दिन में देख सकते हैं तीन परसेंट का गिरावट। अभी दोस्तों इसमें क्या अपॉर्चुनिटी बन रहा है वो हम आपको बताते हैं। देखिए दोस्तों स्टॉक ये आपको अचानक अच्छा खासा तेजी देखने को मिला, फिर ये थोड़ा सा करेक्शन किया है। अब मुझे जैसा लगता है कि ये जैसे ही करेक्शन खत्म करता है इसमें आपको अच्छा खासा तेजी देखने को मिल सकता है। तो ये स्टॉक बहुत ही बेहतरीन है, आप इसको भी देख सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। इसी तरह का वीडियो आप हर रोज़ देखना चाहते हैं तो नीचे लाल कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे एक बेल आइकन आएगा उस पर क्लिक करके ऑल सेलेक्ट कर लें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।